नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका tnp news पर। मैं हाजिर हूं आपके साथ ऋतिक। खबरों की शुरुआत करेंगे दिल्ली से। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। दिल्ली में ऑल इंडिया Congress कमेटी की बैठक जारी है। Mallikarjun kharge की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है। चुनावी रणनीति पर चर्चा होगी। हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट पर भी इस बैठक में चर्चा हो सकती है। दिल्ली के पार्टी मुख्यालय में आज अखिल भारतीय Congress कमेटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge ने एक बैठक जारी की है। इस बैठक में महासचिव, प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष शामिल हुए हैं। वहीं इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव और झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर और Congress अध्यक्ष राजेश ठाकुर भी मौजूद हैं। चुनावी रणनीति को लेकर विस्तार से चर्चा होगी। साथ ही हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट पर भी चर्चा होने की संभावना है। तो आपको बता दें, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, ऑल इंडिया Congress कमेटी की अहम बैठक जारी है, जिसमें जिस बैठक की अध्यक्षता Mallikarjun kharge कर रहे हैं। बताया जा रहा है विधानसभा चुनाव के साथ साथ हिंडनबर्ग के मुद्दे पर भी इस बैठक में चर्चा हो सकती है। इस वक्त की बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर, चुनावी रणनीति को लेकर के सबसे महत्वपूर्ण जो चर्चा है वो चुनाव को लेकर होगी। साथ ही साथ इस बात के भी कयास लगाए जा रहे हैं कि हिंडनबर्ग को लेकर के भी इस बैठक में चर्चा हो सकती है। बैठक में राष्ट्रीय महासचिव और झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर और Congress अध्यक्ष भी मौजूद हैं। ज्यादा जानकारी के लिए शिवम पांडे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिवम, आपसे जानना चाहेंगे, विधानसभा चुनाव को लेकर Congress की ये सब पहली और महत्वपूर्ण बैठक दिल्ली में, क्या कुछ जानकारी?
बिल्कुल बिल्कुल ऋतिक जी, आपको बताना चाहूंगा कि Congress मुख्यालय में इस वक्त बैठक शुरू हो गई है, क्योंकि साफ तौर से देखा जाए कि जहां पे विधानसभा चुनाव है वहां के प्रभारी और साथ ही साथ बात किया जाए प्रदेश अध्यक्ष मौजूद है।
जी
Mallikarjun kharge की अध्यक्षता में ये बैठक चल रही है और राहुल गांधी, देखा जाए तो जो विपक्ष के नेता है राहुल गांधी भी इस बैठक में शामिल हो गए। और साथ ही साथ बात किया जाए तो कई अहम मुद्दों पर फैसला लिया जाएगा, क्योंकि देखा जाए तो चार राज्यों में विधानसभा चुनाव है, कैसी रणनीति बनाई जाएगी, किस तरीके से रणनीति होगी, चुनाव में किस तरीके से क्या होगा, उसको लेकर कहीं ना कहीं ये पहली बैठक होने जा रही है और बैठक शुरू हो गई है Congress मुख्यालय में और पूरी तरीके से रणनीति बनाई जाएगी कि किस हिसाब से कौन से राज्य में के, आ, कितना देखा जाए कि दमखम दिखाना होगा, उसको लेकर कहीं ना कहीं पूरी तरीके से खाका Congress ने अभी से शुरू तैयारी कर दी है।
जी
क्योंकि देखा जाए तो चार राज्यों में विधानसभा चुनाव है।
जी
हरियाणा की बात कर लिया जाए तो हरियाणा के भी नेता, झारखंड के नेता, महाराष्ट्र के नेता, कई ऐसे राज्य के प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष इस बैठक में मौजूद हैं और कहीं ना कहीं देखा जाए तो पूरी तरीके से रणनीति तैयार की जाएगी। जी ऋतिक जी।
बिल्कुल शिवम, कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि चुनाव के अलावा हिंडनबर्ग मुद्दे पर भी इस बैठक में चर्चा होगी। सबसे पहले ये भी जानना चाहेंगे कि इस बैठक में की जो अध्यक्षता Mallikarjun kharge कर रहे हैं, उनके साथ साथ इस बैठक में और कौन कौन मौजूद रहने वाला है?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर इस बैठक की बात किया जाए तो Congress जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge, राहुल गांधी, केशव वेणुगोपाल, कई ऐसे वरिष्ठ नेता हैं।
जी
साथ ही साथ देखा जाए तो वो कार्यालय के जो प्रभारी हैं वो इस बैठक में पूरी तरीके से शामिल है। कई अहम मुद्दों पर विधानसभा चुनाव के साथ साथ कई अहम मुद्दों पर भी फैसला लिया जाएगा, बातचीत किया जाएगा कि आने वाले जो चुनाव होंगे या आने वाला जो मुद्दा होगा उसको लेकर congress party किस तरीके से तैयारी करेगी और रणनीति क्या तैयार करेगी। क्योंकि देखा जाए तो विपक्ष अभी विपक्ष का जो गठबंधन लोकसभा चुनाव अभी बीता है उसको लेकर कहीं ना कहीं एक गठजोड़ बात किया जाए या, यानी गठबंधन की बात किया जाए तो एक मजबूती के तरीके से ताकत दिखाता है, लेकिन उसको कहीं ना कहीं न भूलते हुए फिर एक बार Congress पूरी तरीके से अपने अभी जो प्रभारी है उनको लेकर बैठक कर रही है कि रणनीति किस हिसाब से तैयार की जाएगी विधानसभा चुनाव को लेकर और कितना दमखम दिखाया जाएगा उसको लेकर पूरी तरीके से रणनीति तैयार की जा रही है।
जी जी
जी जी
बिल्कुल। शिवम, एक जानकारी और लेना चाहूंगा। लोकसभा चुनाव जो अभी बीते थे उसमें देखा जा रहा था, इस बात के कयास भी लगाए जा रहे थे कि जो अधीर रंजन चौधरी हैं उनका जो दिल्ली नेतृत्व है इससे थोड़े से जो रिश्ते हैं वो खराब हुए थे, तो क्या लगता है इस बैठक में उनका आना, उन सब चीजों पर भी काफी ज्यादा काम होगा इस बैठक में?
बिल्कुल देखा जाए अगर ऋतिक जी आपको बताना चाहूंगा कि जो बैठक चल रही है Congress मुख्यालय में ये एक अहम बैठक है।
जी
इनमें पार्टी की तरफ से अगर बताया जा रहा है जो सोर्सेस से निकल के आ रहे हैं कि चाहे छोटे मुद्दे हों या चाहे बड़े मुद्दे हों, क्योंकि mallikarjun kharge की अध्यक्षता में बैठक बुलाई गई है और साथ ही साथ बात किया जाए विपक्ष के नेता राहुल गांधी भी इस बैठक में मौजूद है।
जी
पूरी तरीके से हर मुद्दों पर चर्चा की जाएगी, हर मुद्दों पर रणनीति बनाया जाएगा और यहाँ तक की बात किया जाए पार्टी के छोटे कार्यकर्ता से लेकर बड़े नेता तक की भी पूरी तरीके से एक बार समीक्षा की जाएगी और साथ ही साथ कई अहम मुद्दों पर फैसला भी लिया जा सकता है। जी ऋतिक जी।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद शिवम आपका तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आगे बढ़ेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज अहमदाबाद में आयोजित हर घर तिरंगा यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। अहमदाबाद नगर निगम के द्वारा आयोजित ये कार्यक्रम आज शाम साढ़े चार बजे विराटनगर में आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें कि ये पहल राष्ट्रव्यापी अभियान का एक अहम हिस्सा है जो नागरिकों को अपने घरों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए प्रोत्साहित करता है, जिसका उद्देश्य देशभक्ति और राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देना है। वहीं बीजेपी ने पूरे भारत में यह अभियान शुरू किया है, जिसमें केंद्र सरकार नागरिकों से घरों, दुकानों और कार्यालयों पर तिरंगा फहराने का आग्रह कर रही है। भाजपा और आर एस एस के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। लोकसभा चुनाव के बाद से शुरू हुई इन चर्चाओं के बीच दोनों संगठनों के नेताओं की बैठक राजनाथ सिंह के घर पर हुई। पांच घंटे चली इस बैठक में भाजपा के नए अध्यक्ष के नाम पर चर्चा हुई। सूत्रों की माने तो अध्यक्ष के लिए देवेंद्र फडणवीस और अनुराग ठाकुर के नाम पर चर्चा हुई है। फडणवीस जहां आर एस एस की पसंद है, वहीं भाजपा अनुराग के हाथ में कमान देना चाहती है। इकतीस अगस्त से दो सितंबर तक केरल के पलक्कड़ में आर एस एस की एक महत्वपूर्ण बैठक होनी है। इससे पहले भाजपा अध्यक्ष तय होने की उम्मीद है। जे पी नड्डा जून दो हज़ार उन्नीस में पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष बने थे।
इसके बाद बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को पूर्णकालिक अध्यक्ष बनाए गए। इस साल फरवरी में उनका कार्यकाल जून दो हज़ार चौबीस तक बढ़ाया गया था। अगली खबर कोलकाता से, जहां कोलकाता के trainee doctor rape murder case में पोस्टमार्टम रिपोर्ट मृतक डॉक्टर के परिवार वालों को सौंपी गई। इस दौरान रिपोर्ट में सामने आया कि आरोपी ने डॉक्टर को इतनी बुरी तरह से मारा था कि उनके चश्मे के शीशे के कई टुकड़े उनकी आंख में घुस गए थे। इससे उनकी आंखें जख्मी हो गई थी और आंखों से खून निकलने लगा था। बता दें कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ऐसे सबूत मिले हैं जिनसे साफ होता है कि पहले विक्टिम के साथ हैवानियत से रेप किया गया और उसके बाद गला घोंटकर उनका मर्डर कर दिया गया। वहीं कोलकाता हाईकोर्ट में आज इस मामले की सुनवाई होगी। Chief justice T S Sivagnanam की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने तीन जनहित याचिकाएं दायर की गई हैं, जिसमें मामले की जांच सी बी आई को सौंपने की मांग की गई।